हेलो दोस्तों, Online Study Point में आपका स्वागत है। और आज की जो हमारी वीडियो है Current Affairs की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। सो हम बात करेंगे जितने भी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, ओके, नेशनल और इंटरनेशनल समिट्स जो हैं 2020 के, जो आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। सो हम उनको बहुत अच्छे से डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है RRB, NTPC, RRB GROUP D और आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए। ओके, डेफिनेटली आपको एक ना एक क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेगा, सो उसको पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। और अगर चाहते हैं आप कि इस तरीके की वीडियोस आपको डेली मिले तो वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा और लाइक करें। इसके अलावा हमारा जो मोबाइल एप्लीकेशन है वो भी लॉन्च हो गया है, जो आपकी प्रिपरेशन को बहुत हेल्प करने वाला है, जहाँ पे आपको डेली के फ्री पीडीएफ्स, ऑडियोज़, वीडियोज़ सब कुछ मिल जाएगा। इसके अलावा जो ओल्ड Current Affairs का रिवीजन है यहाँ पर वो भी करवाया जा रहा है इन द क्विज फॉर्म, तो आप जाकर के इसको डाउनलोड कर सकते हैं। मैथ्स का जो हैंड रिटन नोट्स का पीडीएफ है सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में जाकर के आप परचेस कर सकते हैं। हम देखेंगे हमारा पहला क्वेश्चन, 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ होने वाला है? सो, हम बात करें भारतीय विज्ञान कांग्रेस की जो 108वीं है उसका आयोजन होगा पुणे। ठीक है, पुणे यानी कि कहाँ पर है पुणे? तो महाराष्ट्र में। हम बात करें भारतीय विज्ञान कांग्रेस या भारतीय विज्ञान कांग्रेस संघ, okay, Indian Science Congress Association भारतीय वैज्ञानिकों की एक शीर्ष संस्था है। इसकी स्थापना 1914 में कलकत्ता में हुई थी और प्रतिवर्ष जनवरी के प्रथम सप्ताह में इसका सम्मेलन होता है। इसका उद्देश्य, हम बात करें इसकी स्थापना का उद्देश्य भारत में विज्ञान को बढ़ावा देने के लिए जो है किया गया था। प्रथम जो हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? प्रथम विज्ञान कांग्रेस हुआ था तो 1914 में कहाँ? कोलकाता। ओके, इतना क्लियर हुआ। नेक्स्ट हम बात करें छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन। तो छत्तीसवां जो आसियान शिखर सम्मेलन है वो कहाँ हम बात करें संपन्न हुआ, तो ये हुआ है Hanoi, the capital of Vietnam, by the video conferencing. ठीक है, फर्स्ट जुलाई 2020 वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, जो कि कई सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ तो यही है कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन के कारण जो इम्पॉर्टेंट समिट्स थे कुछ तो वर्चुअली हो गए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हो गए, और कुछ जो हैं पोस्टपोन हो गए। तो हम सारा कुछ डिस्कस करेंगे। ओके, हम बात करें एशियन की तो फुल फॉर्म क्या है इसका? Association of South East Asian Nations. Okay, दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन। आ, हम बात करें इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है तो जकार्ता में है। इसके सेक्रेटरी जनरल जो हैं लिम जॉक होई हैं, अध्यक्ष ली सिन लूंग हैं। ओके, और इसकी स्थापना 1967 में हुई थी। ओके, आगे बढ़ जाते हैं।
G seven twenty twenty one की बैठक कहाँ होगी? तो जी सेवन Summit की हम बात करें 2021 की जो बैठक है वो होगी इंग्लैंड में, ठीक है। आप लोगों ने अगर Current Affairs फॉलो किए हैं तो आप लोग भी कमेंट में इसके आंसर दीजिएगा। जी सेवन की हम बात कर लें तो कौन-कौन सी कंट्रीज जो हैं इसका पार्ट है, तो आंसर है Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom एवं यूएसए, ठीक है। सात बड़ी जो उन्नत अर्थव्यवस्थाएँ हैं वो इसका भाग हैं। जी सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी की बैठक कहाँ होगी? तो अभी तो ट्वेंटी वन देखा हमने, और ट्वेंटी ट्वेंटी की बैठक कहाँ होगी? तो ये हम बात करें by the video conferencing in the America, okay. G twenty twenty two की बैठक अभी तक हम डिस्कस कर रहे थे जी सेवन, अब हम बात करेंगे ट्वेंटी टू, है ना। जी ट्वेंटी की दो हज़ार बाईस की जो बैठक है कौन सी, सत्रहवीं, ये तो ये कहाँ होने वाली है? So that will be held in India, ठीक है, हमारे देश भारत में। जी ट्वेंटी के बारे में अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी। इसका उद्देश्य क्या है? तो वैश्विक अर्थव्यवस्था में प्रणालीबद्ध महत्वपूर्ण औद्योगिक और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाने के लिए जो है महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा। सदस्य कितने हैं? ट्वेंटी है, जब इसका नाम जी ट्वेंटी है। कौन-कौन से हैं? Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, यूरोपीय संघ, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, okay, South Korea, Turkey, United Kingdom और यूएसए। और स्पेन जो है एक स्थायी अतिथि है जो हर वर्ष आमंत्रित होता है, ठीक है। बात करेंगे जू जू ट्वेंटी ट्वेंटी वन की, ठीक है। G twenty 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 one की जो बैठक है, दो हज़ार इक्कीस की जो बैठक है वो कहाँ होगी? So that will be held in Italy, okay. फिर हम बात करें 2020 की बैठक कहाँ पर हुई है, तो ये हुई है सऊदी अरब में, ठीक है। तो हमने जी ट्वेंटी के कौन कौन से डिस्कस कर लिए, 2020 के कर लिए, 2021 के कर लिए और 2022 के। 2022 की कहाँ होगी? तो भारत में, 2021 की इटली में और 2020 की कहाँ पर हुई है? तो सऊदी अरेबिया में, ठीक है। वर्चुअल कॉन्फ्रेंस हुई है ये एक। नेक्स्ट बात करते हैं कॉप थर्टीन प्रजातियों के संरक्षण पर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो हम बात करें इसका जो सही आंसर है वो कहाँ है? गुजरात की कैपिटल गांधीनगर। 15 से 12 फरवरी 2020 तक गुजरात की राजधानी गांधीनगर में वन्य जीवों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण यानी कि conservation of migratory species of the world animals, हम बात करें इसका जो शीर्ष निर्णय निर्मात्री निकाय कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है, ठीक है, सीओपी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी, इसका जो तेरहवां सत्र था उसका आयोजन किया गया। और थीम क्या थी? So migratory species connect the planet and together we welcome them home. प्रवासी प्रजातियां पृथ्वी को जोड़ती हैं और हम मिलकर उनका अपने घर में स्वागत करते हैं, ठीक है। हम बात करें conference of parties COP thirteen के बारे में तो सी एम एस यानी कि कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज, हम बात करें इसका जो, ये जो सम्मेलन है, इसका जो आयोजन होता है वो हर तीन वर्ष में किया जाता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं बायो एशिया शिखर सम्मेलन 2020 कहाँ हुआ? तो इसका जो आंसर है वो है हैदराबाद। तेलंगाना की हम बात करें हैदराबाद में 17 से 19 फरवरी 2020 तक चलने वाली बायो एशिया Summit 2020 में जो है इसका आयोजन हुआ है। और इसका थीम क्या थी, विषय क्या थी, टुडे फॉर टुमारो। ठीक है। राष्ट्रीय जल सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो राष्ट्रीय जल सम्मेलन 2020 का जो आयोजन है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में हुआ। मध्य प्रदेश के भोपाल में राष्ट्रीय जल सम्मेलन का आयोजन किया गया। सम्मेलन के चार सत्रों के दौरान पारंपरिक जल स्रोतों का महत्व और पुनरुद्धार, जल का अधिकार, मध्य प्रदेश में नदी कायाकल्प अभियान और कई अन्य संबंधित विभिन्न पहलुओं पर चर्चा हुई। ठीक है, विशेषज्ञों ने चर्चा की, हम बात करें बढ़ते जल संकट को हल करने के लिए, ओके, जल संरक्षण तकनीकी विकास को और परंपरागत तौर तरीकों को अपनाकर इस समस्या का समाधान जो है खोजा जा सकता है। तो इस तरीके का डिस्कशन हुआ है। नेक्स्ट देख लेते हैं वर्चुअल ग्लोबल वैक्सीन सम्मेलन 2020 कहाँ आयोजित हुआ? तो इन दी ब्रिटेन। ब्रिटेन द्वारा आयोजित आभासी ग्लोबल वैक्सीन शिखर सम्मेलन, ठीक है ना, वर्चुअल समझ सकते हैं आप, वर्चुअली हुआ है बाय वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। आभासी सम्मेलन में 50 से अधिक देशों के शीर्ष व्यापारियों, संयुक्त राष्ट्र एजेंसियों, नागरिक समाज, सरकारी मंत्री और राष्ट्र राष्ट्राध्यक्ष और जो है नेताओं ने इसमें भाग लिया है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2020 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो आंसर है इसका ऋषिकेश, उत्तराखंड में। ओके, पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन, ठीक है, तो हम बात करें पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन, सो बाय दी श्रीलंका। हम बात कर लें बिम्स्टेक की, तो देखिए ये एक उपक्षेत्रीय संगठन है। वर्ष उन्नीस में बैंकॉक घोषणा, बैंकॉक घोषणा के माध्यम से ये अस्तित्व में आया। ठीक है, प्रारंभ में जो है इसका गठन चार सदस्य राष्ट्रों के द्वारा किया गया था, जिनका संक्षिप्त नाम हम बात करें बिस्टेक रखा गया था, बांग्लादेश, भारत, श्रीलंका और थाईलैंड आर्थिक सहयोग। ठीक है, BIMSTEC, okay, Bangladesh, India, Sri Lanka, Thailand economic corporation. लेकिन जब 1997 में म्यांमार शामिल हुआ तो इसको बिम्स्टेक कर दिया गया। ठीक है, फिर इसके बाद हम बात करें 2004 में जब नेपाल और भूटान इसमें शामिल हुए तो इसका जो नाम है वो क्या कर दिया गया, आ, क्या नाम रख दिया गया इसका, Bay of Bengal, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. So ये सारे फैक्ट्स आपको इससे याद रखने हैं। नेक्स्ट बात करें हम 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ है कहाँ पर, बेंगलुरु। ठीक है, 108 भी, भी डिस्कस कर लिए हमने। भारतीय वार्षिक भारतीय कांग्रेस का आयोजन वर्ष 1914 से प्रत्येक वर्ष किया जाता है और 107वीं जो है कहाँ पर? बेंगलोर कर्नाटक में हुई है, कृषि विज्ञान विश्वविद्यालय में। ठीक है, 3 से 7 जनवरी 2020। और इसकी जो हम बात करें थीम थी, विषय था, वो था विज्ञान प्रौद्योगिकी ग्रामीण विकास। ठीक है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स उनका 2021 का जो आयोजन है वो कहाँ पर होगा? सो 2021 में इसका आयोजन होने वाला है हरियाणा में। खेलो इंडिया यूथ गेम्स की शुरुआत वर्ष 2018 में खेल मंत्री कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़ द्वारा खेल संस्कृति को पुनर्जीवित करने के लिए की गई थी। इस कार्यक्रम का आयोजन हर वर्ष जनवरी में किया जाता है। पहला संस्करण 31 जनवरी 2018 में नई दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में किया गया था। दूसरा पुणे महाराष्ट्र में किया गया, ठीक है ना, 9 से 20 जनवरी 2019 तक। और तीसरा जो है 18 से 30 जनवरी 2020 तक गुवाहाटी में किया गया। सो खेलो इंडिया विश्वविद्यालय गेम्स 2020 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो 2020 का जो आयोजन हुआ वो हुआ है भुवनेश्वर, यानी कि उड़ीसा में। उड़ीसा के भुवनेश्वर में खेलो इंडिया विश्वविद्यालय खेल संपन्न हो गए 2020 के। और इन खेलों में चंडीगढ़ के पंजाब विश्वविद्यालय ने कुल 46 पदक जीतकर चैंपियंस ट्रॉफी अपने नाम की। नेक्स्ट देखते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो खेलो इंडिया दो यूथ गेम्स 2020 का आयोजन गुवाहाटी में, ये हमने अच्छे से देख लिया है। ओके, इसके अलावा लास्ट क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होना, वो है खेलो इंडिया विश्वविद्यालय गेम्स 2020 और ये क्या है? खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020। ठीक है, फिर हम नेक्स्ट देखें ब्रिक्स 2020 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो ब्रिक्स मतलब हम बात करें 2020 का जो आयोजन है, ये जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग थी that was held by the Russia. ठीक है ना, अगर कोविड नाइन्टीन नहीं होता तो अच्छा खासा Summit होने वाला था, लेकिन इसको हेल्ड किया गया बाय दी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। ठीक है, ब्रिक्स की हम बात कर लें सो कौन कौन से इसमें? ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, इन्हीं के नाम पर जो है इसका नाम हो गया, शॉर्ट फॉर्म हो गया ब्रिक्स। ओके, विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का पचासवां सम्मेलन 2020 कहाँ आयोजित हुआ? तो पचासवां सम्मेलन हम बात करें 2020 कहाँ पर आयोजित हुआ? So it is in the Davos Switzerland. Okay, और विश्व आर्थिक मंच की हम बात कर लें, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम स्थापना 1971 में हुई थी। मुख्यालय इसका कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में है और इसके सीईओ जो है वो क्लॉस एम शॉब हैं। ठीक है, आगे बढ़े। विंग्स इंडिया 2020 कहाँ हुआ? तो विंग्स इंडिया 2020 जो है हुआ कहाँ पर? हैदराबाद। ठीक है, सो विंग्स इंडिया 2020 एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन और नागरिक यानी कि सिविल उड्डयन क्षेत्र पर प्रदर्शनी 12 मार्च को बेगमपेट एयरपोर्ट हैदराबाद में शुरू हुई है। ठीक है ना, 12 से 15 मार्च तक ये आयोजित किया गया। इसके बाद हम बात करें इसका उद्देश्य क्या है? खरीदारों, विक्रेताओं, निवेशकों और अन्य हितधारकों को जोड़ना।
राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन 2020 कहाँ आयोजित हुआ? तो इसका जो सही आंसर है that is in the Mumbai, Maharashtra. सात से आठ फरवरी 2020 को मुंबई में ई गवर्नेंस पर तेईसवें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस सम्मेलन में डिजिटल तकनीक के उपयोग से शासन में परिवर्तन, अवसर एवं चुनौतियों के विषय पर विचार विमर्श का आयोजन भी किया गया। ठीक है, थीम क्या थी? तो 2020 डिजिटल परिवर्तन, इंडिया 2020 डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति का चवालीसवां सत्र जिसे हाल ही में स्थगित किया गया है, उसे मूल रूप से जो है वो किस देश में आयोजित होने वाला था? सो करेक्ट आंसर क्या है इसका? आंसर है चाइना। ठीक है, सो यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति का जो चवालीसवां सत्र होने वाला था उनतीस से नौ, उनतीस जून से नौ जुलाई 2020 के मध्य चीन के फुजो, फुजियान प्रांत में होने वाला था, लेकिन इसको क्या कर दिया गया? कोरोना वायरस के कारण स्थगित कर दिया गया है। यूनेस्को के बारे में सभी को पता होगा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो पेरिस में है। नेक्स्ट देखते हैं, सितंबर 2020 को किस देश की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी देशों के पर्यावरण मंत्रियों की बैठक 2020 वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई है? सो आंसर क्या है इसका? सऊदी अरेबिया। मैंने आपको बताया था बाय दी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जो है जी ट्वेंटी की ट्वेंटी ट्वेंटी जो है आ, मीटिंग है उसको हेल्ड किया गया। ठीक है, सऊदी अरेबिया की हम बात कर लें so the capital is Riyadh, okay, और करेंसी जो है इसकी सऊदी रियाल है और king Salman of Saudi Arabia. ठीक है, नौसेना कमांडर सम्मेलन, नौसेना कमांडर सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका जो सही आंसर है दैट इज़ न्यू दिल्ली. ठीक है, न्यू दिल्ली की हम बात करें तो हमारा एक केंद्र शासित प्रदेश है और इसके जो हम बात करें मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है अनिल बैजाल हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान सम्मेलन 2020 का जो है कहाँ संपन्न हुआ? तो ये भी कहाँ पर संपन्न हुआ? तो न्यू दिल्ली में। ठीक है, हम बात करें राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान सम्मेलन 2020 तो जनजातीय मामलों के मंत्रालय और भारतीय लोक प्रशासन संस्था ने 3 और 4 सितंबर 2020 को वर्चुअल प्लेटफॉर्म के माध्यम से दो दिवसीय नेशनल जनजातीय शोध सम्मेलन का आयोजन किया और इस सम्मेलन की अध्यक्षता जो है हम बात करें जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री श्री अर्जुन मुंडा ने की है। ठीक है, नेक्स्ट बात करें छप्पनवा म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो नाम से ही पता चल रहा है ऑब्वियसली कहाँ पर हुआ होगा, तो म्यूनिख जर्मनी में। ठीक है, चौदह से सोलह फरवरी 2020 के मध्य छप्पनवा म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन जो है जर्मनी में संपन्न हुआ। यह अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा नीति पर एक वार्षिक सम्मेलन है जिसे वर्ष उन्नीस से म्यूनिख में आयोजित किया जा रहा है। इस सम्मेलन में विश्व भर के राजनीतिक, विज्ञान और नागरिक समाज के प्रतिनिधियों ने भाग लिया है और विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इस सम्मेलन का भारत, इस सम्मेलन में भारत का नेतृत्व किया।
किस राज्य में पहला ग्लोबल सिनेमा फेस्टिवल 2020 आयोजित हुआ? तो पहला ग्लोबल सिनेमा फेस्टिवल 2020 आयोजित हुआ है सिक्किम में। सिक्किम की हम बात कर लें तो कैपिटल क्या है? गैंगटॉक। मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग और जो गंगा प्रसाद है वो क्या है? यहाँ के गवर्नर हैं। नेक्स्ट देखेंगे ब्रिक्स संस्कृति मंत्रियों की पांचवी बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो है किस देश की अध्यक्षता में संपन्न हुई है? तो आंसर है इसका रूस यानी कि रशिया। ठीक है, रशिया की हम बात कर लें तो कैपिटल है मॉस्को, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, रशियन रूबल जो है करेंसी है, प्राइम मिनिस्टर मिखाइल मिशुस्तिन है। ओके, और किस कॉन्टिनेंट में आता है? तो रशिया एशिया और यूरोप दोनों में आता है। विश्व उत्पादकता कांग्रेस डब्ल्यू पी सी, ठीक है ना, तो हम बात करें इसकी मेजबानी करने वाला भारतीय शहर कौन सा है? तो आंसर तो इसका है बेंगलुरु, लेकिन ये होने वाला था बट ये क्या हो गया है, पोस्टपोन हो गया है। ठीक है, हम बात करें इसकी तो ये 6 मई से 8 मई तक कर्नाटक के बेंगलुरु में आयोजित होने वाला था। विश्व उत्पादकता कांग्रेस भविष्य की उत्पादकता ग्रोथ को आकार और उत्पादकता विकास के लिए दुनिया में आयोजित किए जाने वाला सबसे बड़ा सम्मेलन है, लेकिन इस बार इसको पोस्टपोन कर दिया गया ड्यू टू कोविड नाइन्टीन। इसकी थीम क्या थी? Industry 4.0 innovation and productivity. ठीक है, और पहली बार 1974 में इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट हम देखें कौन सा शहर प्रवासी, हम बात करें C M C M S C O P thirteen यानी कि कॉप थर्टीन दो हज़ार बीस के संरक्षण पर तेईसवें संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का मेजबान है। तो कहाँ आयोजन हुआ? इसका आयोजन हुआ है गांधीनगर में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए हम राष्ट्रमंडल संघ, संसदीय संघ, ठीक है, इसका जो सातवां सम्मेलन है तो भारत के किस शहर में इसका आयोजन किया गया? तो आंसर है इसका लखनऊ, यूपी में जो है लखनऊ में इसका आयोजन किया गया। दलहन सम्मेलन 2020 नामक द्विवर्षीय दलहन सम्मेलन का जो आयोजन है वो किस राज्य में किया जाना है? So the answer is Maharashtra. मतलब जो है हो चुका है इसका आयोजन कहाँ पर? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई। भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के राज्यपाल हैं, मुख्यमंत्री जो है उद्धव ठाकरे हैं। मार्च 2020 में अंतर्राष्ट्रीय नौसैनिक कार्यक्रम मिलन की मेजबानी करने के लिए कौन सा शहर तैयार है? तो कौन सा शहर था जिसपे ये मिलन जो है 2020 होना था? वो है विशाखापट्टनम, लेकिन ये भी क्या हो गया है, पोस्टपोन हो गया है। हम बात करें भारतीय नौसेना मार्च में जो है मिलन 2020 का आयोजन करने वाली थी और इस अभ्यास के लिए भारत के साथ रक्षा सहयोग साझा करने वाले दक्षिण एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया, अफ्रीका और यूरोप के करीब 41 देशों को आमंत्रित किया गया है। ठीक है ना, और मिलन का अर्थ क्या है? तो बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, राष्ट्रीय व्यापारी सम्मेलन किस भारतीय शहर में शहर में हाल ही में आयोजित किया गया है? तो आंसर इसका न्यू दिल्ली।
राष्ट्रीय व्यापारी सम्मेलन का आयोजन अखिल भारतीय व्यापारी संघ द्वारा किया गया है। इस सम्मेलन में व्यापारियों से संबंधित विभिन्न मुद्दों सहित खुदरा व्यापार पर ई कॉमर्स कंपनियों के घातक प्रहार और उनकी एफडीआई नीति का उल्लंघन पर विचार विमर्श किया गया, ठीक है ना। और इस सम्मेलन का उद्देश्य फाइव ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था लक्ष्य को प्राप्त करने में व्यापारिक समुदाय की जो है भूमिका पर चर्चा करना रहा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो पचासवां सम्मेलन 2020 का है, कहाँ आयोजित किया गया? तो ये किया गया दावोस स्विट्जरलैंड में। ओके, हम बात करें इक्कीस से 24 जनवरी के मध्य में जो है इसका आयोजन किया गया, ठीक है। और इसकी थीम क्या थी, मुख्य विषय क्या था? तो stakeholders for cohesive and sustainable world. Okay, केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने जो है भारत का नेतृत्व किया यहाँ से। और इसके बारे में हम बात करें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो स्थापना है उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी, मुख्यालय इसका जनेवा स्विट्जरलैंड में है। वर्चुअल ग्लोबल वैक्सीन सम्मेलन, तो इसका जो आयोजन हम बात करें कहाँ हुआ, तो it is in the Britain, ठीक है। हाल ही में आयोजित की गई वर्चुअल ग्लोबल वैक्सीन Summit 2020 की मेजबानी ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने की। इस समिट में भारत का प्रतिनिधित्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया और इस वर्चुअल ग्लोबल वैक्सीन Summit 2020 में बिजनेस लीडर्स, सिविल सोसाइटी, सरकार के मंत्रियों, संयुक्त राष्ट्र एजेंसियों, राष्ट्र अध्यक्षों और देश के नेताओं सहित 50 से अधिक देशों ने भाग लिया। नेक्स्ट हम बात करेंगे विंग्स इंडिया 2020 जो है कहाँ पर हुआ, तो आंसर है इसका हैदराबाद, तेलंगाना। नागरिक विमानन मंत्रालय द्वारा भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण और भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग परिसंघ यानी कि फिक्की के साथ मिलकर तेलंगाना के हैदराबाद में विंग्स इंडिया 2020 कार्यक्रम का कार्यक्रम का आयोजन किया गया। विंग्स इंडिया 2020 नागरिक उड्डयन बिजनेस प्रदर्शनी और एक एयर शो है जिसे दो साल में एक बार आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे किस राज्य में चापचार कूट सम्मेलन महोत्सव 2020 का आयोजन किया गया, तो आंसर है इसका मिजोरम, ठीक है। मार्च 2020 में मिजोरम में चापचार कूट महोत्सव का आयोजन किया गया। उल्लेखनीय यह है कि मिजोरम में लोगों द्वारा झूम ऑपरेशन अर्थात जंगल को साफ करने के बाद ये मनाया जाता है और एक वसंत का त्यौहार है। विश्व सतत विकास, हम बात करें विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2020, तो इसका जो सही आंसर है कहाँ पर हुआ, न्यू दिल्ली में, ठीक है। विश्व सतत विका, विकास शिखर सम्मेलन 2020 29 से 31 जनवरी 2000 2020 के मध्य विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट Summit, ठीक है, नई दिल्ली में इसको जो है आयोजन किया गया। थीम क्या थी, तो towards 2030 goals making the decades count जो थी इसकी थीम थी, ठीक है। और केंद्रीय पर्यावरण एवं वन जलवायु परिवर्तन परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने जो है इनका उद्घाटन किया।
विश्व मेगा विज्ञान प्रदर्शनी हम बात करें जो है कहाँ पर आयोजित की गई, तो ये की गई इन दी न्यू दिल्ली। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें राष्ट्रीय जल सम्मेलन 2020 कहाँ आयोजित किया गया? ओ सॉरी, नेक्स्ट है हमारा पहला भारत भारत बांग्ला पर्यटन उत्सव 2020 कहाँ संपन्न हुआ? तो पहला भारत बांग्ला पर्यटन उत्सव जो है संपन्न हुआ अगरतला त्रिपुरा में। ठीक है, त्रिपुरा के अगरतला में पहला भारत बांग्ला पर्यटन उत्सव टूरिज्म फेस्टिवल आरंभ हुआ। इस उत्सव को मनाए जाने का उद्देश्य त्रिपुरा में पर्यटन को बढ़ावा देना और राज्य और पड़ोसी देश बांग्ले बांग्लादेश के नागरिकों को राज्य के पर्यटन स्थलों से अवगत कराना है। इस समारोह का आयोजन राज्य पर्यटन विभाग द्वारा 1971 में बांग्लादेश की स्वतंत्रता संग्राम में दिए त्रिपुरा के योगदान की स्मृति और त्रिपुरा पर्यटन क्षेत्र में उत्साह लाने के लिए किया गया था। एक से सात मार्च 2020 के मध्य उत्तराखंड में अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव आयोजन किया जा रहा है। तो उत्तराखंड में कहाँ पर? आंसर है इसका ऋषिकेश। 12 साल के अंतराल के बाद बाईसवीं India international sea food show में कौन सा शहर शहर जो है मेजबान है, तो कौन सी सिटी है? तो आंसर है इसका कोच्चि। ठीक है, हम बात करें sea food exports association of India के सहयोग से भारत सरकार के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण ने इस कार्यक्रम का आयोजन किया है। और इसकी थीम क्या थी इस बार? तो blue revolution beyond production to the value addition. ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें महिला महिला उद्यमी सम्मेलन सशक्तिकरण जो है सम्मेलन कहाँ पर किया गया? तो आंसर है इसका न्यू दिल्ली में। सात मार्च 2020 को महिला उद्यमी सशक्तिकरण सम्मेलन conference of empowering women entrepreneurs 2020 Delhi में ये संपन्न हुआ है। ठीक है, केंद्रीय सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम एवं सड़क परिवहन एवं राज मंत्री नितिन गडकरी ने इसका उद्घाटन किया है। नेशनल ऑर्गेनिक फूड फेस्टिवल 2020 का आयोजन कहाँ हुआ? तो ये भी हुआ है न्यू दिल्ली में। नेशनल ऑर्गेनिक फूड फेस्टिवल 21 से 23 फरवरी 2020 के दौरान जो है इसका आयोजन हुआ और ये उस प्रकार का पहला उत्सव है जिसमें लगभग 150 महिला जो है उद्यमी हिस्सा ले रही हैं। ठीक है, लिया गया उनके द्वारा। आ, किस राज्य में पहली बार हॉर्नबिल महोत्सव का आयोजन किया गया? तो आंसर है इसका त्रिपुरा में। ठीक है, नागालैंड में ये पहले से सेलिब्रेट होता है। तो अगरतला में त्रिपुरा का पहला हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया गया। इस उत्सव को मनाने का उद्देश्य प्राचीन वन पक्षी हॉर्नबिल का संरक्षण करना है। ठीक है, और उद्घाटन किया विप्लव कुमार देव ने और इस फेस्टिवल का नाम हॉर्नबिल पक्षी के नाम पर रखा गया है। नौवां अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव कहाँ संपन्न हुआ? तो आंसर है इसका कोलकाता में। ठीक है, उन्नीस से 26 जनवरी 2020 के मध्य नौवां अंतर्राष्ट्रीय बाल फ़िल्म महोत्सव 2020 कोलकाता, पश्चिम बंगाल में संपन्न हुआ है। इसमें हम बात करें सात सात दिवसीय महोत्सव था और 45 देशों के लगभग 250 फ़िल्मों का प्रदर्शन किया गया। इसका आयोजन शिशु किशोर अकादमी द्वारा किया गया। अगला देख लेते हैं किस भारतीय शहर ने 2020 के तीसरे तीसरे ग्लोबल आलू सम्मेलन की मेजबानी की है? तो आंसर है Gandhinagar. Okay, rock art society of India का चौबीसवां अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया? तो आंसर है इसका भोपाल। ठीक है, बी जो है करेक्ट ऑप्शन होगा, Bhopal is in the Madhya Pradesh. सत्ताईस उनतीस फरवरी 2020 के मध्य भोपाल मध्य प्रदेश में rock art society of India का चौबीसवां अधिवेशन आयोजित हुआ। इसका शुभारंभ प्रमुख सचिव संस्कृति पंचग पंचग राग ने किया है। और हम बात करें शुभारंभ के अवसर पर सोसाइटी की पत्रिका पुरा कला के उनतीसवें अंक का जो है विमोचन भी किया गया है। और उल्लेखनीय यह है कि भारत में हम बात करें वर्ष अठारह सौ सड़सठ अड़सठ से आरंभ हुई शैल चित्रों की खोज जो है निरंतर जारी है। सो गाइज़ ये जो थी हमारी आज की वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आए। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.